बजाज ओर्टो ने भारत में अपनी नई मोटरसाइकल पलसर एनेस 125 लॉंच कर दी है कंपनी की नई बाइक अब पहले से ज्यादा पावर्फुल हो गई है लेकिन अब इसमें ABS जैसा सेफ्टी विचर नहीं दिया गया है ये कंपनी की एंट्री लेवल स्पोर्ट्स बाइक पलसर 125 के तुलना में थोड़ी महिंगी है इंजिन की बात करें तो पलसर एनेस 125 में 125 सिंगल सिलेंडर एयर कुल्ट फ्यॉल इंजेक्टेट डीटीएस आय इंजिन मिलता है ये इंजिन रेगुलर पलसर 125 बाइक में भी दिया गया है ये नए इमिशिन लॉम वाले BS6 इंज अधिक्तम 12 पीएस की पावर और 11 एनेम का पीक टॉर्क जनरेट करती है बजाज आटो के मुताबिग नई पलसर एनेस 125 मोटर साइकल में शांदार पावर और पफॉर्मेंस में इसके साथ ही इस सेग्मेंट में बाइक की तुलना में इसमें कई खास फीचर्स मिलते है तू जादा अंतर नहीं है यह बाइक अभी भी फ्रंट की तरफ से सिगनेचर वॉल्फ आइव डेजाइन के साथ पेज की गई है पलसर एनेस 125 की साइड में को बढ़ाया गया है और इसमें स्पोर्टी बॉडी ग्राफिक्स इस्तमाल किये गया है बाइक में रियर में सिगनेच की एक शूरूम कीमत तेरानवे हजार चीजसो नबे रुपे रखी है बजाज और टोनेई पलसर एनेस 125 बाइक को चार कलर ऑप्षिन में उतारीगी फियरी ओरेंज बॉंट वेर बीच ग्लू और पीटर क्री अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक और और टो अड़ा चानल को सब्सक्राइब करें अगर आपका कोई सवाल ये सुझाव है तो कमेंट करके हमें बताए